नमस्कार बच्चों, हर बार की तरह मेरा वही प्रश्न, आप कैसे हैं? और मानकर चलती हूँ कि आप बहुत अच्छे होंगे। अच्छा, थोड़ी देर के लिए आप जहाँ पे भी बैठे हैं अपनी आंखें बंद कर लीजिएगा। मैं आपको एक दूसरी दुनिया में लेकर जाने वाली हूँ। करिए तो सही, आंख बंद कर कर आप कल्पना कीजिएगा, थोड़ी सी बुरी सी कल्पना है, कल्पना कीजिएगा बहुत गर्मी है, इतनी गर्मी है कि बाहर एक पत्ता भी नहीं हिल रहा, लाइट नहीं है, पंखा नहीं चल रहा, इन्वर्टर नहीं है, एसी नहीं चल रहा, यानी कि कहीं से भी गर्मी के बचाव का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा। और इस झुलसती हुई गर्मी में कोई आपसे ये कहे कि चलो पहाड़ों की सैर पर चले, और ठीक ऐसे ही आपसे कहा जाए अपनी आंखें बंद कीजिए और अगले ही पल आप पहुंच जाएं ठंडे ठंडे पहाड़ों पर, जहां चारों तरफ खूबसूरत सी बर्फ फैली हुई है, ठंडी हवाएं। अभी और भी आगे है लेकिन वो कविता में। इतनी सी खूबसूरत सी कविता जहां पर मैं आपको पहाड़ों की सैर पर लेकर जाऊंगी, उस कविता पाठ से पहले जानते हैं आखिर इतनी खूबसूरत सी कविता लिखी किसने। तो इस कविता के रचनाकार हैं सुमित्रा नंदन पंत। चलिए जानते हैं पंत जी के बारे में। 20 मई 1900 को उत्तराखंड के कौसानी अल्मोड़ा में जन्मे सुमित्रा नंदन पंत ने बचपन से ही कविताएं लिखना शुरू कर दिया था। कहा जाता है ना, होनहार बिरबान के होत चीकने पात, अर्थात बचपन से ही पता चल जाता है कि बालक में क्या-क्या गुण हैं। सात साल की उम्र में स्कूल में काव्य पाठ के लिए पुरस्कृत किए गए। सात साल की उम्र क्या होती है? इतनी छोटी सी उम्र में किसी बच्चे को कविता पाठन के लिए पुरस्कृत करना बहुत बड़ी बात है। 1915 में स्थायी रूप से, स्थायी का मतलब है पक्के रूप से, उन्होंने साहित्य सृजन शुरू किया। सृजन मतलब रचना शुरू करी उन्होंने, और छायावाद के प्रमुख स्तंभ के रूप में जाने गए। छायावाद एक काल माना गया है। पंत जी की आरंभिक कविताओं में, आरंभिक का मतलब है शुरुआती, जब उन्होंने लिखना शुरू किया था उस सभी की कविताओं में प्रकृति प्रेम और रहस्यवाद झलकता। अब रहस्यवाद क्या होता है? जिसमें कुछ छिपा हुआ हो अर्थ है। इसके बाद वे मार्क्स और महात्मा गांधी के विचारों से बहुत प्रभावित हुए। उनकी बाद की कविताओं में अरविंद दर्शन का प्रभाव स्पष्ट नजर आता है। जीविका के क्षेत्र में, क्षेत्र की।
क्षेत्र में पंत जी उदय शंकर संस्कृति केंद्र से जुड़े। आकाशवाणी में परामर्शदाता के रूप में उन्होंने कार्य किया। लोकायतन सांस्कृतिक संस्था की स्थापना की और 1961 में भारत सरकार ने इन्हें पद्म भूषण सम्मान से अलंकृत किया, यानी कि सम्मानित किया, और ये हिंदी के पहले ज्ञानपीठ विजेता हुए। पंत जी को कला और बूढ़ा चांद, कितनी खूबसूरत कविता का शीर्षक है, कला और बूढ़ा चांद कविता संग्रह पर 1960 में साहित्य अकादमी पुरस्कार, उन्नीस सौ उनसठ में चिदम्बरा संग्रह पर ज्ञानपीठ पुरस्कार सहित अनेकों पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। उनका निधन 28 दिसंबर 1977 को हुआ। इनकी प्रमुख कृतियां हैं वीणा, पल्लव युगवाणी, ग्राम्या, स्वर्ण किरण और लोकायतन। आते हैं कविता पर। जैसा कि मैं बात कर रही थी, ऐसा कौन सा व्यक्ति नहीं होगा कि जिसका पहाड़ों पर जाने को जीना मचले, मन ना करे, और जिसे सुदूर यानी कि दूर हिमालय तक जाने का अवसर नहीं मिलता। भाई हिमालय की पहाड़ियों पर हर कोई नहीं चढ़ सकता, तो आसपास के जो पहाड़ी इलाके हैं, जैसे दिल्ली के पास देखा जाए तो शिमला हो गया, मसूरी हो गया, नैनीताल हो गया, वहाँ पर अगर हमें अवसर मिलता है तो हम उस अवसर को हाथ से नहीं जाने देना चाहते। हाथ से ना जाने देने का अर्थ है खो देना। ऐसे में कोई कवि और उसकी कविता अगर हमें कक्षा में बैठे बैठे वो अनुभूति, अनुभूति का मतलब है वो एहसास दे दे कि अभी हम पर्वतीय अंचल से विचरण कर कर लौटे हों। अंचल मतलब प्रदेश, विचरण का मतलब है घूमना। अब देखो कि हम अपनी कविता के माध्यम से आपको इस कक्षा में बैठे बैठे पहाड़ों की सैर पर लेकर चलते हैं। बस आपने अपना पूरा ध्यान मेरी आवाज़ पर रखना है और जिस कल्पना में लोक में आपको लेकर जा रही हूँ उस कल्पना लोक में आपको मेरे साथ चलना है। कहते कविता में वो बात होती है कि जो आपको अपने साथ अपने भाव में दूर दूर तक ले जा सकती है। जो कविता हम पढ़ने वाले हैं वो रोमांच और प्रकृति के सौंदर्य को अपनी आंखों से जिसे हम निखार निहार रहे हैं वैसे ही अनुभूति देती है। आपको लगेगा कि हम वहीं आ गए हैं। यही नहीं, सुमित्रा नंदन पंत की अधिकांश कविताएं पढ़ते हुए, केवल इसी कविता की बात नहीं कर रही, उनकी बहुत सारी कविताएं ऐसी हैं, ऐसा लगता है कि हमारे आसपास की जो दीवारें जहां हम बैठे हैं वो विलीन हो गई हैं। विलीन का अर्थ है गायब हो गई हैं और हम किसी ऐसे रम्य स्थान पर खूबसूरत बहुत ही सुंदर स्थान पर जहाँ पहाड़ों की अपार श्रृंखला है। अब धीरे धीरे मैं आपको उस ओर लेकर जा रही हूँ। अब अब सोचिए कि आप किसी ऐसी जगह पर हैं जहाँ पर ढेर सारे अपार मतलब बेहद बहुत सारे पहाड़ हैं, आसपास खूबसूरत झरने बह रहे हैं। महसूस कीजिए उनकी कलकल की ध्वनि आपके कानों में पड़ रही है और सब कुछ भूल कर वहीं पर लेकर चल रही हूँ मैं आपको। निराला जी ने कहा है पंत के बारे में कि पंत जी में वो ज़बरदस्त कौशल है, कला है, मतलब कि कुशलता है कि वो शैली की तरह अपने विषय को अनेक उपमाओं में बांधकर मधुर से मधुर और कोमल से कोमल कर देते हैं। उनकी कविता में एक रस है कि इंसान या पाठक जो है महसूस करता है कि जो स्थान जिसके बारे में वो बता रहे हैं और जो वो कह रहे हैं, हम वो साक्षात हम उसके सामने आ चुके हैं। तो चलिए, जैसे मैंने आपसे कहा, कल्पना के लोक में चलते हैं। भूल जाइएगा कि आप किसी कमरे में बैठे हैं, अपनी आंखें बंद कीजिएगा और महसूस कीजिएगा कि जब आप अपनी आंखें खोलें तो आपके सामने एक बहुत सारे पहाड़ों की श्रृंखला है। ऊंचे नीचे बहुत सारे पहाड़ हैं। पावस ऋतु है, वर्षा का मौसम है। पर्वत प्रदेश पहाड़ों का प्रदेश है। पल पल हर पल परिवर्तित प्रकृति वेश, परिवर्तित मतलब बदलता हुआ प्रकृति का रूप है। बारिशों के कारण प्रकृति का एक जैसा रूप नहीं है, हर तरफ एक अलग ही सौंदर्य है। मेखलाकार पर्वत अपार, मेखलाकार का मतलब ऊंचे नीचे छोटे बड़े, अपार बहुत सारे पर्वत हैं। अपनी सहन दृग सुमन फाड़, मानो पहाड़ जो है, ये जो कविता उन्होंने लिखी है, उन्होंने एक मानवीकरण कर दिया है इस कविता का। पहाड़ को एक मानव का रूप दे दिया है। वो पहाड़ दृग सुमन फाड़, आपने देखा है जब पहाड़ों की तराई होती है तो वहां पर छोटे छोटे पौधे लगे होते हैं और उसमें छोटे छोटे फूल लगे होते हैं। तो कवि ने कल्पना की है कि एक पहाड़, अपार पहाड़ है और उसमें जो छोटे छोटे जो फूल हैं वो वास्तव में फूल नहीं है, वो उस पहाड़ की आंखें हैं। वो अपनी आंखों से अलग अलग जगह फूल खिले, अपनी आंखें फाड़ फाड़ के अवलोक रहा है बार बार। अवलोक का मतलब होता है देखना। वो अपने आप को देख रहा है। अब पहाड़ अपने आप को कहाँ देख रहा है? नीचे जल में निज महाकार। महाकार यानी कि महाजमा आकार। जैसे जब आप तैयार होते हैं तो अपने आप को आप दर्पण में देखते हैं, वैसे ही कवि ने कल्पना की है कि ये पहाड़ जो है एक मानव रूप में है और उस मानव रूप में पहाड़ पर जहाँ जहाँ छोटे-छोटे फूल खिले हुए हैं, वो वास्तव में फूल नहीं है, उस पहाड़ की आंखें हैं। और उन पहाड़ की आंखों से, पहाड़ में फूलों रूपी आंखों से वो अपने आप को बार-बार देख रहा है। कहाँ देख रहा है? नीचे जल में। नीचे जल है, महाकार। अब वो जो जल है उसे दर्पण की उपमा दे दी गई है।
Now, subscribe to Bright Tutee course at rupees 1 per day only. Download Bright Tutee app from Play Store and get the online courses prepared by competent and experienced teachers for different education boards of classes 6 to 10. Bright Tutee courses are available for the subjects of Math, Science, Social Science, English and Hindi in English and Hindi medium. Bright Tutee follows three-step approach, that is learning, assessment and exam preparation. In learning, topic-wise video lectures with explanation of concepts and discussion of textbook examples and questions are available with the solutions. In assessment, topic-wise online MCQ test, Practice Assignments and chapter-wise question bank are available with the solutions. In exam preparation, previous year's question papers, sample papers and model test papers are available with the solutions. Sign up today on Bright Tutee and avail your courses at affordable prices.
पानी साफ है और उस पानी में पहाड़ की परछाई पड़ रही है। तो कवि ने कल्पना की है कि वो जल नहीं है, वो दर्पण है। जल रूपी दर्पण में पहाड़ अपने रूप को देख रहा है। अब देखिए, पल पल परिवर्तित। अब एक ही शब्द को यहाँ पर है आपका पुनरुक्ति अलंकार। जब हम एक बात को बार-बार कह रहे हैं। पर्वत प्रदेश, मैं जानती हूँ आप सबने मुझसे पहले ही समझ लिया है कि अनुप्रास अलंकार है। दृग सुमन, दृग सुमन यानी कि फूल रूपी आंखें।
जिनके चरणों में पला ताल, दर्पण सा फैला है विशाल। जो ताल है, जो तालाब है, वो किसके नीचे है? पहाड़ के नीचे है। और वो दर्पण की तरह फैला हुआ है। ऐसा लग रहा है कवि को जैसे किसी ने, आपने देखा होगा दर्पण हम अपने सामने रखते हैं, लंबाई में रखते हैं, चौड़ाई में रखते हैं, लेकिन वहां पर दर्पण को नीचे जमीन पर बिछा दिया गया है और पहाड़ की छवि उसके ऊपर पड़ रही है। गिरि का गौरव गाकर झरझर। गिरी मतलब दोबारा क्या है? पहाड़ का गौरव, पहाड़ों का गौरव गा रहे हैं। अब झरझर कौन करता है? झरने। आपने देखा जब झरना गिरता है ऊंचाई से तो एक आवाज आती है। तो कवि ने कल्पना की है, ये आवाज नहीं है, ये शोर नहीं है, वास्तव में झरना अपनी ही भाषा में, जैसे हर मनुष्यों की अपनी बोली है, पक्षियों की अपनी बोली है, जानवरों की अपनी बोली है, ऐसे प्रकृति की भी अपनी एक बोली है। हवा चलती है तो उसकी एक अपनी एक आवाज़ है। सूरज जब चमकता है ना, उसमें भी एक ध्वनि है, सिर्फ महसूस करने की ज़रूरत है। तो ये जो झरने गिर रहे हैं, इनकी भी अपनी एक बोली है और कवि ने इस बोली को समझा। कवि कहते हैं कि ये झरने झर झर कर गिर कर गिरी का गौरव गा रहे हैं, यानी कि पहाड़ों का गौरव गान कर रहे हैं। मद में नस नस उत्तेजित कर, मद में मतलब मस्ती में, जब पानी ऊपर से गिरता है उसमें तेजी होती है, उत्तेजना होती है। तो वो उत्तेजना क्या है कि वो तेजी से जो धार गिर रही है, ऐसा लग रहा है वो बहुत उत्तेजित है, मस्ती में है। मोतियों की लड़ियों से सुंदर, जैसे मोतियों की लड़ियां होती है, जब पानी लगातार गिरता है ना, तो कवि ने झरने के गिरने को मोतियों की लड़ियों के समानता समान बताया है। पहाड़ बता दिए उन्होंने, फूलों को आंखें बता दिया उन्होंने, ताल को दर्पण बता दिया और जो झरने हैं उन्हें मोतियों की लड़ियों के समान बता दिया। झरते हैं झाग भरे निर्झर, लगातार बह रहे हैं झाग के रूप में। जब पानी बहुत तेजी से गिरता है ना, तो ऐसा लगता है झाग के रूप में गिर रहा हो। गिरिवर के उर से उठ उठ कर, अब अभी तो हमने उनका मस्तक देख लिया, हमने पहाड़ का मुख भी देख लिया जिसे वो दर्पण में देख रहे हैं, हमने उनकी मोतियों की लड़ियां, गले की माला भी देख ली जो झरने के रूप में है। अब हम थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं और आ जाते हैं हृदय पर। गिरिवर के उर से, उर का मतलब है हृदय। आपने देखा होगा कि जब आप पहाड़ी क्षेत्रों में जाते हैं तो बड़े लंबे लंबे पेड़ होते हैं। मैदानी क्षेत्रों में पेड़ों की ऊंचाई बहुत ज़्यादा नहीं होती है, लेकिन पहाड़ों पे देखेंगे पेड़ बिल्कुल सीधे, पतले और बिल्कुल सीधे होते हैं। आप कवि की कल्पना देखिए, कवि कहते हैं कि ऐसा लग रहा है, उन पेड़ों को देखकर ऐसा लग रहा है महानो कि वो पहाड़ों के दिल से उठकर उच्च आकांक्षाओं के तरुवर, तरुवर मतलब पेड़, उच्च आकांक्षाएं मतलब ऊंची इच्छाएं, ऊंची इच्छाएं है जहां झांक रहे नीरव नभ में। नीरव का मतलब सफेद, नभ मतलब आकाश। अनिमेष बिना हिले डुले, बिना पलक झपकाए, अनिमेष अटल एक स्थान पर स्थिर, कुछ चिंता पर सोचते हुए, विचारते हुए। अब देखिए कवि ने क्या कल्पना की है कि पहाड़ी प्रदेश में जो लंबे लंबे पेड़ लगे हुए हैं, ऐसा लग रहा है वो वास्तव में पहाड़ की इच्छाएं हैं। क्या इच्छाएं हैं? वो लगातार बिना पलक झपकाए, बिना अपने स्थान से हिले डुले, कुछ सोचते हुए उस सुंदर से आकाश को देख रही हैं, उसके ऊपर कुछ ढूंढने की कोशिश कर रही हैं। उड़ गया अचानक लो भूधर, सब कुछ शांत था, अचानक क्या हो गया? भूधर। अचानक क्या हुआ कि बादल उड़ा, फड़का अपार पारद के पर, और अचानक अपार पारद का अर्थ है बिजली चमकी। पहले कवि आपको पहाड़ों के प्रदेश में ले गए, ठंडे ठंडे पहाड़ों पर, फिर उन्होंने कहा कि पहाड़ को एक मनुष्य का रूप समझो और उस पर जो छोटे छोटे फूल लगे हुए हैं वो उसकी आंखें हैं, और उसके नीचे तालाब जो तालाब बह रहा है वो दर्पण है, और पर्वत जो है अपना रूप, अपना आकार उस तालाब में देख रहा है। उसके बाद कवि ने बताया कि जो झरने हैं गले पर आ गए, जैसे मनुष्य के शरीर पे पहला चेहरा या फिर गले पर आ गए, तो जो झरने हैं वो बह रहे हैं और वो मोतियों की लड़ियों की तरह लग रहे हैं। फिर हृदय पर आ गए, तो जो पेड़ लगे हुए हैं उसके वक्षस्थल पर वो ऐसा लग रहा है मानो उसकी इच्छाएं हैं, वो लगातार आकाश को देखती जा रही है। अभी कभी उनका वर्णन नहीं कर रहे थे, अचानक कवि ने, कहते हैं ना कि पर्वत प्रदेश पर ना रूप बदलता रहता है प्रकृति का, बहुत जल्दी जल्दी बदलता है, बड़ी जल्दी बादल बनते हैं, बारिश भी बदलती बहुत जल्दी होती है, तो अचानक प्रकृति का रूप बदल गया। रूप कैसे बदला? अचानक बादल उड़ा और बिजली चमकी।
बिजली के चमकते ही क्या हुआ? रव शेष रह गए निर्झर। अचानक क्या हुआ? पानी की जो बूंदें थी वो नीचे गिरने लग गई। है टूट पड़ा भू पर अंबर। भू का अर्थ है धरती, अंबर का मतलब है आकाश। अर्थ क्या हुआ? रवशेष, केवल आवाज रह गई। पानी इतनी तेज बारिश हुई कि पानी की बूंदें नहीं दिखाई दे रही हैं, सिर्फ शोर आ रहा है, यानी कि पानी इतनी तेजी से बारिश हो रही है कि वो दिखाई भी नहीं दे रही हैं, केवल आवाज ही आवाज रह गई है, केवल पानी गिरने की आवाज रह गई है। और इतनी तेजी से अचानक वो जो बादल अभी उड़ा था वो बारिश के रूप में गिरने लगा। तो वो जो शांत पहाड़ों का पहला जो उन्होंने दृश्य दिखाया था, अब उन्होंने आपको बारिश के मौसम में महसूस हो रही है बारिश की बूंदें या नहीं? धस गए धरा में सभे शाल। इतनी तेज बारिश हुई, इतनी तेज बिजली कड़की, क्या हुआ? डर भी हुआ। धस गए धरा में, धरती में, सभय डर से, स जमा भय यानी डर के साथ, शाल मतलब पेड़। आपने देखा होगा जब बारिश होती है तो ऊपर की मिट्टी जो है वो नीचे बहनी शुरू हो जाती है और जहाँ जहाँ पेड़ लगे होते हैं उसके किनारों पर मिट्टी जम जाती है। तो कवि ने कल्पना ये करी है कि वो धंस गए क्योंकि मिट्टी उनके आसपास जम गई तो वो नीचे लगे हुए हैं। वास्तव में ऐसा होता नहीं है। आपने देखा होगा कि हमें कहा जाता है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए क्योंकि पानी को वो रोकते हैं, पानी को समुद्र में जाने से मिलने से रोकते हैं। इसीलिए कहा भी गया है कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाइए। लेकिन यहाँ पर हमारी कवि जो है वो कल्पना की बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जब वो मिट्टी ऊपर से बही और मिट्टी पेड़ों के चारों तरफ जम गई तो कवि ने कल्पना की डर के मारे वो पेड़ जो है वो धरती में धंस गए हैं। उठ रहा धुआं जल गया ताल। अब क्या हुआ, जब बारिश हो जाती है तो ठंडक बढ़ जाती है और धुंध आ जाती है पहाड़ी इलाकों में। अब कल्पना करो तो जो ठंड हो गई है और धुंध आ गई है, तो धुंध को कवि ने कहा है कि धुआं है वो, और पानी के ऊपर जो है वो धुंध जो है उसको एक धुएं की उपमा दे दी है कि पानी के ऊपर जो धुंध चल रही है वास्तव में वो धुआं है। यूं जलद यान में विचर विचर था इंद्र खेल था इंद्र चाल। और इसके बाद जब बारिश होती है पहाड़ों में तो उसके बाद क्या होता है, क्या निकलता है? बहुत सुंदर सा इंद्रधनुष। कहते हैं कवि, ऐसा लग रहा है इंद्र देवता अपनी रचना को, अपनी प्रकृति को देखने के लिए अपने यान में बैठकर निकले हैं। जो इंद्रधनुष है उस यान पे जिसमें सातों रंग नजर आ रहे हैं, वो इंद्र देवता इस खूबसूरती को देखने के लिए अपने यान में आए हैं। तो एक बार कविता फिर दोहराते हैं। कविता के प्रारंभ कैसे हुआ? कवि ने कहा कि इस कविता में उन्होंने पहाड़ों को मानवीकरण रूप उनका दे दिया, मानव से उसकी उपमा की है। ऊंचे नीचे पहाड़ों की श्रृंखला है, पहाड़ों पर छोटे छोटे फूल खिले हुए हैं और उन फूलों को कवि ने आंखें कहा है। उन आंखों के माध्यम से उसके पैरों में जहाँ पर जो ताल है, जो तालाब है, उसे दर्पण की उपमा दे दी है कि पर्वत जो है अपना आकार उसमें देख रहा है। झरनों को उनको मोतियों की माला का रूप दिया गया है। कहा गया है कि ये मोतियों की माला के रूप में जो झरने गिर रहे हैं वो पहाड़ों का गौरव गान कह रहे हैं। पहाड़ों पर लगे हुए जो पेड़ हैं, लंबे लंबे पेड़ हैं, कवि ने कहा है मानो कि अपने मन में वो बहुत ऊंची ऊंची आकार आकांक्षा, इच्छा है कि हम आकाश को छू लेंगे, उसकी उपमा दी गई है। अचानक बादल आता है, बिजली कड़कती है और इतनी तेज बारिश होती है कि सिर्फ पानी गिरने की आवाज़ सुनाई देती है। जब बारिश खत्म हो जाती है, ठंडक बढ़ जाती है तो धुंध हो जाती है। कवि ने कहा है वो धुंध नहीं, वास्तव में ऐसा लग रहा है तालाब के अंदर से, ताल के अंदर से धुआं उड़ रहा है और सारे के सारे पेड़ जो हैं वो डर के मारे धंस गए हैं। बारिश के बाद इंद्रधनुष निकलता है और इंद्रधनुष को कवि ने कल्पना की है कि इंद्र देवता अपने यान में बैठकर प्रकृति के का सौंदर्य देखने के लिए इस पृथ्वी लोक पर आए हैं। तो कैसी लगी हमारे पहाड़ों की सैर? अच्छी थी? अब देखते हैं कि हमने कविता को कितना समझा। तो सबसे पहले हमने पाठ में देखिए अलंकारों की अगर हम बात कर लें तो हमने सबसे पहले जैसे हमने आपको बताया था प्रकृति वेश में आपका पुनरुक्ति अलंकार था, लेकिन अब मैं आपको इस कविता के साथ साथ समास भी बताऊंगी। प्रकृति रूपी वेश में आपका अव्ययीभाव समास भी है।
ठीक है जी। उसके बाद झर झर शब्द आया हमारे पास, यहाँ पर फिर पुनरुक्ति अलंकार आ गया। ऐसे ही नस नस में आ गया आपका। ठीक है, अब इसके बाद इस तरह से इस पूरी कविता में हमने देखा कि कवि ने अपनी पूरी कविता को पर्वत प्रदेश को का मानवीकरण कर दिया, पर्वत का मानवीकरण।
Now, subscribe to Bright Tutee course at rupees 1 per day only. Download Bright Tutee app from Play Store and get the online courses prepared by competent and experienced teachers for different education boards of classes 6 to 10. Bright Tutee courses are available for the subjects of Math, Science, Social Science, English and Hindi in English and Hindi medium. Bright Tutee follows three-step approach, that is learning, assessment and exam preparation. In learning, topic-wise video lectures with explanation of concepts and discussion of textbook examples and questions are available with the solutions. In assessment, topic-wise online MCQ test, Practice Assignments and chapter-wise question bank are available with the solutions. In exam preparation, previous year's question papers, sample papers and model test papers are available with the solutions. Sign up today on Bright Tutee and avail your courses at affordable prices.